Oxidation and the reduction half cell. अब यहां से बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल क्या बनता है कि बच्चों को यही नहीं पता चलता कि ऑक्सीडेशन या रिडक्शन हाफ सेल है क्या। सबसे पहली बात तो ये एक ऐसा हाफ सेल है जिसमें साइमल्टेनियसली, जिसमें साइमल्टेनियसली ऑक्सीडेशन भी होगा और क्या होगा रे, रिडक्शन भी होगा। किसका? अगर मैं कहूं, अगर मैं कहूं किसकी, अगर मैं बात करूं किसकी, मेरे पास दो आयन है, Fe2 positive comma Fe3 positive, comma इसलिए लगाया क्योंकि दोनों सेम फेज में है, ये भी एक्वस है और ये भी एक्वस है, इसलिए कोमा लगाया। सेल रिप्रेजेंटेशन की बातें भी साथ साथ कर रहा हूं रे, ठीक है। अगर मैं यहां पे कहूं कि इसमें देखो सीधी सी बात है, अगर मैं Fe2 positive से Fe3 positive में जाना चाहूं तो क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन निकालूंगा और इसी को मैं क्या पढ़ लूंगा रे, एनोड पे रिएक्शन पढ़ लूंगा। सुनना भाई, समझना। अगर मैं कैथोड की बात करूं तो मैं कहूंगा रे क्या Fe3 positive एक इलेक्ट्रॉन खा ले तो किसमें चला जाएगा, Fe2 positive में चला जाएगा। यही कैथोड कंपार्टमेंट पे रिएक्शन होगी, यही एनोड पे होगी रे। लेकिन समझाना क्या चाह रहा हूं वो समझो। समझाना ये चाह रहा हूं कि देख भाई मेटल एक ही है, लेकिन इसकी सबसे बड़ी पहचान क्या है कि मेटल तो एक ही है लेकिन किसमें, डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट में है। और जब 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 metal, same metal with different oxidation state में होगा, वो पहचान होगी किसकी, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन हाफ सेल की। बात समझ में आ रही नहीं आ रही? दूसरी बात, दूसरी बात क्या है, दूसरी बात यह है कि देख भाई थोड़ा सा इसको कोरिलेट करता हूं, कोरिलेट करता हूं। अगर मैं गैस आयन हाफ सेल की बात करूं, किसकी रे, गैस आयन हाफ सेल की अगर मैं बात करूं तो गैस आयन हाफ सेल क्या कहता है, गैस आयन हाफ सेल कहता है सिंपल, अगर मैं कैथोड पढ़ूं तो कहता है एच पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन खाएगा और हाफ एच टू में जाएगा रे। बात समझ में आ रही है? यही कहानी तो यहां पे हो रही है, इलेक्ट्रोलाइट फिर से इलेक्ट्रोलाइट में जा रहा है। बात समझ में आई क्या? इलेक्ट्रोलाइट फिर से इलेक्ट्रोलाइट में जा रहा है। इसका मतलब कि दोनों केसों में जो पीटी है ना, पीटी प्लेटिनियम जो है, उसका यहां भी अब की बार बहुत ज्यादा रोल रहेगा। और हमेशा मैंने बताया था कब, जो पोजीशन रहेगी पीटी की वही मेरी सेल रिप्रेजेंटेशन को क्या करेगी भाई, डिसाइड करेगी। बात समझ में आई नहीं आई? क्या आपको बेसिक कॉन्सेप्ट इसके पीछे समझ में आया? क्योंकि मैंने देखा भाई गैस आयन से कुछ मिलता जुलता ही तो है भाई, गैस आयन में भी इलेक्ट्रोलाइट इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोड तो जा रही थी, लेकिन मैं पीटी का ही तो यूज कर रहा था यहां भी, तो मुझे यहां भी पीटी का ही, क्योंकि ये भी क्या है, एक्वस है, ये भी क्या है, एक्वस है।